हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का GarnishKitchen में फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बिल्कुल restaurant style mix veg की सब्जी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इसको एक बार खाएंगे तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। सबसे पहले हम एक कढ़ाई के अंदर तेल को गरम कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पे हमारे को तेल को ज़्यादा तेज़ गरम नहीं करना है, मीडियम आंच पे ही गरम रखना है। अब इसके अंदर हम एक गोभी के फूल को पानी से हमने इसको अच्छे से धो लिया था। उसके बाद इसको बड़े-बड़े पीसेस में काटने के बाद इसके अंदर डाल देंगे और इसको मीडियम ब्राउन होने तक अच्छे से तल लेंगे, या फिर तब तक तल लेंगे जब तक कि इसकी ठंठल 70% तक नहीं पक जाती। दोस्तों गोभी को तलते हुए हमारे को इसको बीच-बीच में पलटते रहना है ताकि सारे फूल बिल्कुल बढ़िया तरीके से अच्छे से सिक जाएं। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे गोभी के फूल थोड़े-थोड़े ब्राउन होना शुरू हो चुके हैं और गोभी की डंठल भी थोड़ी-थोड़ी सॉफ्ट होना शुरू हो चुकी है। अभी इसको हम थोड़ा सा और तलेंगे। दोस्तों अगर आप शादियों में बनने वाली चटपटी मसालेदार गोभी की भी रेसिपी देखना चाहते हैं तो आप चैनल के ऊपर जाके उसको देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे गोभी के फूल बिल्कुल बढ़िया तरीके से अच्छे से सिक चुके हैं और इसकी डंठल भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसको हम एक छलनी के अंदर अच्छे से निकाल लेंगे ताकि गोभी के अंदर जो एक्स्ट्रा तेल है वो छन के अलग हो जाए। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे गोभी बिल्कुल बढ़िया तरीके से तल चुकी है। अब हम दो मीडियम साइज़ के आलू लेंगे और इसको छीलने के बाद इसको बड़े-बड़े पीसेस में काट के इसके अंदर डाल देंगे और इसको भी हल्का ब्राउन होने तक अच्छे से तल लेंगे। दोस्तों रेस्टोरेंट वाले भी सब्जियां इसी तरीके से बनाते हैं। वो पहले सब्जियों को तल के रख लेते हैं और जब भी कोई नया ऑर्डर आता है उसको मसाले में जल्दी से भून कर सर्व कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे आलू हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब इसको भी हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे। दोस्तों यहाँ पे हमने करीब 100 ग्राम फ्रेंच बीन्स ली है, जिसको हमने अच्छे से धोने के बाद इसको बड़े-बड़े पीस में काट के रख लिया था। इसको भी हम तेल के अंदर डाल देंगे। अब इसके अंदर हम करीब आधा कप गाजर डालेंगे। अब इसके अंदर हम करीब एक चौथाई कप शिमला मिर्च डालेंगे, जिसको हमने बड़े-बड़े पीसेस में काट लिया था। इसके अंदर हम आधा कप मटर डालेंगे और इन सभी सब्जियों को 5 से 7 मिनट तक तेल के अंदर अच्छे से भून लेंगे। इससे हमारी सब्जियों का ऊपर का छिलका अच्छे से सिक जाएगा तो इसका स्वाद सब्जी के अंदर बहुत ही बढ़िया आएगा। दोस्तों मुझे सब्जियों को तेल के अंदर तलते हुए कम से कम 5 से 7 मिनट हो चुके हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसके ऊपर का छिलका हल्का हल्का सिकना शुरू हो चुका है और थोड़ा सॉफ्ट भी हो चुका है। अब इसको हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे। अब हम 1 कप मशरूम को मोटे-मोटे पीसेस में काट के तेल के अंदर डाल देंगे। अब इसके अंदर हम आधा कप थोड़े मोटे पीसेस में कटा हुआ पनीर डालेंगे। अब इसके अंदर हम आधा कप स्वीट कॉर्न डालेंगे। आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सभी सब्जियों को भी हम 5 से 7 मिनट तक तेल के अंदर अच्छे से भून लेंगे। दोस्तों क्योंकि मशरूम और पनीर दोनों ही सॉफ्ट होते हैं, इसलिए हमारे को इनको ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है।
ये देखिए दोस्तों, पनीर और मशरूम बिल्कुल बढ़िया तरीके से सिक चुका है। अब इसको भी हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारी यहाँ पे सारी सब्जियाँ बिल्कुल बढ़िया तरीके से अच्छे से तल चुकी हैं। आइए अब इसके लिए मसाला बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई के अंदर दो बड़े कड़छे रिफाइंड ऑयल का डालेंगे और इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद अब इसके अंदर हम एक तेज पत्ता, एक मोटी इलायची, पाँच से सात लौंग और एक चम्मच जीरा डालेंगे और इसको अच्छे से चटका लेंगे। जीरे के अच्छे से चटक जाने के बाद अब हम एक मीडियम साइज़ की प्याज को बिल्कुल बारीक बारीक काट के इसके अंदर डाल देंगे और इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, हमारे यहाँ पे प्याज लगभग गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब इसके अंदर हम दो से तीन बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। दोस्तों, हमने एक इंच अदरक के टुकड़े को और पाँच से सात लहसुन के टुकड़ों को अच्छे से पीस के इसका पेस्ट बना लिया था। अब इसको भी हम प्याज के साथ बिल्कुल बढ़िया तरीके से अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए दोस्तों, प्याज के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट भुनने के बाद भी वो हल्का ब्राउन हो चुका है। अब इसके अंदर हम डेढ़ बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच देगी मिर्च और नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अब इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब इसके अंदर हम करीब एक चौथाई कप पानी डालेंगे। दोस्तों, पानी डालने से एक तो हमारे मसाले बिल्कुल भी नहीं जलेंगे और मसाला भी तेल के अंदर बिल्कुल अच्छे से भुन जाएगा। ये देखिए दोस्तों, जैसे जैसे मसाला हमारा यहाँ पे भुनता जा रहा है, मसाले ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसके अंदर हम करीब एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इसको भी सभी मसालों के साथ बिल्कुल बढ़िया तरीके से मिला लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे मसाले ने कितनी बढ़िया तरीके से घी छोड़ दिया है। अब इसके अंदर हम तीन टमाटर के प्यूरी बना के इसके अंदर डाल देंगे और इसको सारे मसाले के साथ बिल्कुल बढ़िया से मिलाते हुए बिल्कुल तेल छोड़ने तक अच्छे से पका लेंगे। दोस्तों, हमारे को टमाटर को पकाते हुए लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम करीब आधा कप मिलाई या फिर फ्रेश क्रीम डालेंगे और क्रीम को सारे मसाले के साथ बिल्कुल बढ़िया तरीके से मिला लेंगे। दोस्तों, मिक्स वेज की सब्जी के अंदर क्रीम डालने से हमारी सब्जी का टेस्ट नेक्स्ट लेवल तक पहुंच जाएगा और हमारी सब्जी बिल्कुल अच्छे से क्रीमी बनेगी। दोस्तों, अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप इसकी जगह मिलाई भी डाल सकते हैं, लेकिन क्रीम का स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसके अंदर हमने जो सब्जियां तल कर रखी थी वो इसके अंदर डाल देंगे और सारे मसाले के साथ बिल्कुल अच्छे से पलटते हुए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, क्योंकि हमारे यहाँ पे सब्जियां पहले से ही आधी भुन चुकी है, इसलिए हमारे को यहाँ पे सब्जी को पलटते हुए मिक्स करना है, नहीं तो सब्जियां टूट के इसका बिल्कुल चूरा बन सकता है।
ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे सब्जियों के साथ मसाला बिल्कुल बढ़िया तरीके से लिपट चुका है। सब्जी देखने में कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। अब इसको हम ढक देंगे और मंदी आंच पे पाँच से सात मिनट तक इसको अच्छे से भुनने देंगे। दोस्तों, हमारे को यहाँ पे सब्जी को बीच-बीच में पलटते रहना है ताकि सब्जी तली से बिल्कुल भी ना चिपक सके। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मुझे सब्जी को भूनते हुए लगभग पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। हमारे यहाँ पे क्रीम ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है और सब्जी के आउटर लेयर भी बिल्कुल अच्छे से सिक चुकी है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा अमचूर पाउडर और एक चम्मच कसूरी मेथी को हाथ से अच्छे से क्रश करके इसके अंदर डाल देंगे। अब इन सबको भी सब्जी के अंदर बिल्कुल बढ़िया तरीके से मिला लेंगे। दोस्तों, हमारे यहाँ पे सब्जी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है और मसालों ने भी बिल्कुल चारों तरफ से इसकी आउटर लेयर बढ़िया से सिक के घी छोड़ दिया है। हमारे यहाँ पे अब सब्जी पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है। अब हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे। अब इसके ऊपर हम बारीक ताज़ा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और सब्जी के साथ इसको बढ़िया तरीके से मिला देंगे। दोस्तों, आप इस सब्जी को नान के साथ, तंदूरी रोटी के साथ, पूरी के साथ, पराठे के साथ, किसी के भी साथ खाइए, सभी के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। दोस्तों, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हुए एक नई टेस्टी इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।